नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Neeraj rai, स्वागत है आपका Pharmahuts में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे सप्लीमेंट के बारे में जिसका यूज़ करके आप Weight gain कर सकते हैं, अपना वेट नेचुरली बढ़ा सकते हैं। दोस्तों एक्चुअली आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं sarcoferol malt syrup के बारे में। ये सिरप कैसे काम करता है, इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें मिलाई गई होती हैं, इसके क्या साइड इफेक्ट होते हैं, इसे क्या हम Weight gain के लिए ही यूज़ करते हैं या किसी और पर्पज़ के लिए भी यूज़ किया जाता है, सब कुछ डिटेल में हम लोग इसके बारे में देखेंगे। दोस्तों ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है और मैं आपको बहुत ज़्यादा प्रेरित नहीं कर रहा हूँ इसे लेने के लिए, लेकिन हाँ ये medicine, ये सब एक्चुअली medicine नहीं, ये सप्लीमेंट है और ये बहुत अच्छे से काम करता है, इस वजह से मैं आपको इसके बारे में बता रहा हूँ। दोस्तों अक्सर जब हमारा वेट कम हो जाता है और Weight gain करना होता है तो हम Docters के पास जाते हैं और वो हमें मल्टीविटामिन, मल्टी मिनरल लेने की सलाह देते हैं। ऐसा इसलिए ताकि आपके अंदर डाइटरी डिफिशियंसीज को दूर किया जा सके, आप जो भी खाना खा रहे हो वो सही से पच सके और सही से एब्जॉर्ब हो सके। इस तरह से आपका नेचुरली वेट बढ़ता है और फिर जब नेचुरली वेट बढ़ता है तो फिर आ, ये कम नहीं होता है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता। इसी तरह से दोस्तों मार्केट में बहुत सारे प्रकार के सप्लीमेंट आते हैं, जिसमें एक है sarcoferol malt सप्लीमेंट, आप कह सकते हो इसको, और इसके अंदर एक विशेष चीज़ पड़ी होती है जो आपके वेट बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और देखते हैं सबसे पहले कि ये किस तरह से काम करता है, इसके अलावा इसमें कौन-कौन सी चीज़ मिली होती है और इसकी dose क्या होती है। दोस्तों sarcoferol malt syrup एक सिरप के फॉर्म में आता है, लेकिन वैसे ये ग्राम में आता है, थोड़ा सा बहुत पतला नहीं होता, हल्का सा गाढ़ा होता है। आप इसे चम्मच से, टीस्पून से निकाल के खाते हैं, लेकिन इसको एमएल में ही दिया जाता है, यानी इसकी जो यूनिट होती है वो एमएल में ही गिनी जाती है। ये एक प्रकार का डाइटरी सप्लीमेंट होता है जिसमें बहुत सारे प्रकार के मिनरल्स, बहुत सारे प्रकार के विटामिन्स होते हैं। साथ में इसमें सुक्रोज भी, यानी कि माल्ट होता है, यानी ग्लूकोज आप कह सकते हो कि शुगर होती है, एक ऐसी शुगर जो डायरेक्टली ग्रेन से बनाई जाती है और वो आपके बॉडी के वेट को बढ़ाने में बहुत मदद करती है। दोस्तों इसके इंग्रेडिएंट की बात करें तो इसके अंदर में जो सबसे मेन चीज़ पड़ी होती है वो होती है माल्ट एक्सट्रैक्ट। इसके अलावा कैल्शियम ग्लूकोनेट, साथ में विटामिन डी थ्री और इसके अलावा इसमें विटामिन बी के कई पार्ट्स होते हैं, जैसे vitamin B three, vitamin B nine और विटामिन बी ट्वेल्व। सबसे पहले अगर मैं माल्ट एक्सट्रैक्ट के बारे में बात करूं तो ये एक प्रकार की शुगर होती है, एक प्रकार की शर्करा होती है। कैसे बनाई जाती है तो जो ग्रेन होते हैं, सीरियल्स होते हैं, जो उनको अंकुरित करने के बाद को में उनमें बहुत हॉट एयर को उसमें फ्लो किया जाता है, जिससे वो पाउडर के फॉर्म में आ जाते हैं सूख करके, और इस तरह से प्राप्त किए हुए एक्सट्रैक्ट को हम लोग माल्ट एक्सट्रैक्ट कहते हैं। तो अगर आप डाइट ले रहे हैं और डाइट के अलावा आप इसको डायरेक्टली ले रहे हैं तो बहुत सारी मात्रा में शर्करा आपके बॉडी के अंदर में जा रही है, शुगर जा रही है, जो एक पॉलीसैकेराइड है, यानी ये आपको नुकसान नहीं करेगी और ये आपको वेट बढ़ाने में मदद करेगी, क्योंकि ये भोजन के अलावा कुछ और भी चीज़ आपके बॉडी के अंदर जाएगी जो आपके बॉडी के अंदर मसल्स और भी दूसरे पार्ट्स को बनाएगी।
तो दोस्तों ये माल्ट एक्सट्रैक्ट वास्तव में आपके वेट को बढ़ाने का काम करता है। वैसे तो माल्ट जो होता है उसका अलग-अलग तरह से यूज़ करते हैं हम लोग। इसको नॉर्मली हम लोग वेट बढ़ाने के लिए यूज़ कर सकते हैं, इसके में कुछ मिलाया नहीं जाता, डायरेक्टली ये माल्ट आता है। इसके अलावा इसको फ्लेवर्स में यूज़ करते हैं, फ्लेवर्स डालने के लिए यूज़ करते हैं। इस तरह से बहुत सारे काम ये आता है। इसके अलावा दोस्तों sarcoferol malt syrup के अंदर में और भी चीज़ें आपको मिलती हैं, जैसे विटामिन्स और मिनरल्स। तो इसमें मिनरल्स के रूप में सबसे पहले तो फेरिक अमोनियम सिट्रेट होता है, जो कि आयरन का एक फॉर्म होता है और ये आपके बॉडी के अंदर में आयरन की डिफिशियंसी को दूर करता है, साथ में हीमोग्लोबिन को इन्हेंस करता है, जिससे आपकी बॉडी में हीमोग्लोबिन बढ़ता है। इस तरह से आपके बॉडी में अगर खून की कमी है तो उसको भी दूर किया जाता है। इसके अलावा इसमें कैल्शियम ग्लूकोनेट और डी थ्री होता है। ये दोनों मिलकर के आपकी बॉडी में कैल्शियम डिफिशियंसी को दूर करते हैं, जिससे आपकी बोन मजबूत होती है, आपकी मसल्स ज़्यादा एक्टिव होती हैं और ज़्यादा अच्छे से काम करती हैं। इसमें विटामिन बी थ्री यानी नियासिनामाइड होता है, जो कि एंजाइम्स और कोएंजाइम्स को एक्टिव करता है, जिसकी सहायता से आपकी बॉडी एक्टिव होती है और आपका डाइजेशन सही होता है और एब्जॉर्प्शन सही होता है। इसके अलावा दोस्तों इसमें फोलिक एसिड यानी विटामिन बी नाइन होता है। विटामिन बी नाइन आपके बॉडी के अंदर में रेड ब्लड सेल्स को बनाने में, डीएनए और न्यूक्लिक एसिड्स को बनाने में मदद करता है। यानी कि ये आपके बॉडी को ये भी एक्टिव करता है और बहुत सारे प्रकार के एंजाइम्स और कोएंजाइम्स को एक्टिव करता है, जो आपके ब्लड सेल्स को बनाती हैं और आप में ब्लड सेल्स की मात्रा बढ़ती है। इसके अलावा दोस्तों इसमें मिला होता है विटामिन बी ट्वेल्व यानी साइनोकोबालामिन, और साइनोकोबालामिन से आप जरूर परिचित होंगे। ये आपकी नर्व्स की हेल्थ को इम्प्रूव करता है, ब्रेन की हेल्थ को इम्प्रूव करता है, साथ में आपके मसल्स के हेल्थ को भी इम्प्रूव करता है। यानी कुल मिला के ये सारे मिनरल्स और विटामिन्स और माल्ट एक्सट्रैक्ट अगर दिया जाए किसी भी पेशेंट में तो उसको एक्टिव करता है और भोजन के एब्जॉर्प्शन में मदद करता है, और एक तरह से ये डाइटरी सप्लीमेंट की तरह काम करके आपकी डाइटरी डिफिशियंसीज को दूर करता है। अब दोस्तों अगर हम बात करें कि sarcoferol जो माल्ट होता है उसको हम यूज़ कहाँ कहाँ करते हैं, इसको Docters के द्वारा यूज़ किया जाता है। अपने मन से कोशिश करें यूज़ ना करें, अपने डॉक्टर से मिले, आपके अंदर जिस प्रकार की डाइटरी डिफिशियंसीज होगी वो आपको उस तरह से रिकमेंड करेंगे। तो आप वीडियो देख करके ही खुद से ना लेने लगे, पहली बात आप जरूर याद रखिए, मैं बार बार आपसे कहता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों ये जो sarcoferol malt होता है, इसको हम लोग ज़्यादातर यूज़ करते हैं तीन प्रकार की बीमारी में। या तो आपकी हड्डी कमज़ोर हो, जैसे ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या हो, या कि आपकी बॉडी के अंदर में एनीमिया की शिकायत हो, यानी ब्लड आपके बॉडी में कम हो, तो एनीमिया की शिकायत को दूर करने के लिए, इसके अलावा ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या को दूर करने के लिए, और आपके नर्व्स को इम्प्रूव करने के लिए, यानी आपकी जो नर्व्स की कंडीशन है उसको इम्प्रूव करने के लिए, न्यूरॉन्स की कंडीशन को इम्प्रूव करने के लिए यूज़ करते हैं। यानी इन तीन बीमारियों में इसका यूज़ किया जाता है। इसका यूज़ प्रोफाइलेक्टिकली भी किया जा सकता है, यानी बीमारी से पहले भी किया जा सकता है, और ये किया जाता है Weight gain करने के लिए। यानी अगर इसको कोई भी पेशेंट प्रॉपर लेता है या कोई भी इंसान प्रॉपर लेता है तो उसका Weight gain हो सकता है, ये कंफर्म है कि Weight gain होता है। लेकिन ध्यान रखना है कि आपको Weight gain करने के चक्कर में ज़रूरत से ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, क्योंकि इसके अलावा भी इसके बहुत सारे यूजेस होते हैं। तो इस वजह से आप अपने मन से ना यूज़ करें, डॉक्टर से रिकमेंडेशन लें, आपकी क्या कंडीशन है उसको Docters को बताएं, उसके बाद आप medicine, सप्लीमेंट्स कुछ भी ले सकते हैं। दोस्तों इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होते हैं जब तक आप इसे रिकमेंडेड dose में यूज़ करते हैं, लेकिन अगर ज़रूरत से ज़्यादा यूज़ करते हैं तो वहाँ पे आपको बहुत सारी समस्याएं हो सकती है, जैसे कि आपको पेट संबंधित समस्या देखने को मिल सकती है। इस वजह से खुद से dose को बढ़ा करके ना लें और इस प्रकार की medicine, सप्लीमेंट्स को बच्चों से दूर रखें, क्योंकि इनका स्वाद अच्छा होने की वजह से बच्चे इन्हें ज़्यादा खा सकते हैं और फिर उनको बहुत ज़्यादा समस्या हो सकती है। दोस्तों नेक्स्ट और लास्ट टॉपिक की इसकी dose क्या होती है, यानी इसको कितनी dose में लेते हैं। तो इसको हम लोग टीस्पून से लेते हैं, एक टीस्पून बराबर पाँच एम एल होता है, याद रखिएगा। तो दिन भर में इसे आप तीन चम्मच ले सकते हैं, यानी पंद्रह एम एल ले सकते हैं। अगर आपको नॉर्मली आप यूज़ कर रहे हैं, अगर आपको ऑस्टियोपोरोसिस है, आपको एनीमिया की शिकायत है, बहुत ज़्यादा कमजोरी लगती है, यानी बीमारी है अगर आपको, और आप नॉर्मल Weight gain करने के लिए नहीं ले रहे हैं, ठीक है, तो आप वहाँ पे इसे ले सकते हैं पंद्रह एम एल यानी तीन चम्मच दिन भर में। आप इसे डिवाइडेड dose में यानी डेढ़ चम्मच सुबह, डेढ़ चम्मच शाम को, या दिन भर में आप चाहे जब तीन चम्मच ले सकते हैं। और कैसे लेना है, आपको गुनगुने दूध के साथ में इसको लेना है। इसके अलावा अगर आप प्रोफाइलेक्टिकली यूज़ कर रहे हैं, Weight gain करने के लिए यूज़ कर रहे हैं, तो वहाँ पर आप, अ, पाँच से दस एम एल यानी एक चम्मच से दो चम्मच ले सकते हैं एक बार में, वही आपको गुनगुने दूध के साथ में इसको लेना होता है। तो यानी कि दोनों कंडीशन में इसकी dose यही होती है। आप नॉर्मल कंडीशन में भी यूज़ कर सकते हैं Weight gain करने के लिए, या फिर आप इसे यूज़ कर सकते हैं बीमारी में। बाकी आपको डॉक्टर जैसे रिकमेंड करते हैं आप उस तरह से इसे यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करके दोस्तों के पास जरूर शेयर करिएगा। दोस्तों अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, और अगर आपने अभी तक हमारा health care चैनल नहीं देखा तो एक बार उसको जरूर देखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।